नमस्कार दोस्तों, आज 26 September है और आज के The Hindu में क्या और क्यों पढ़ें इसे लेके हम फिर से हाजिर हैं। आज जो सबसे पहली न्यूज़ है, Tibetan are seeking more autonomy autonomy मतलब ज़्यादा स्वायत्तता चाहते हैं। तिब्बत, तिब्बतों के जो, तिब्बतियों के जो प्रमुख हैं दलाई लामा, उन्होंने कहा है कि हम चीन से अलग नहीं होना चाहते हैं, राजनीतिक तौर पे अलग नहीं होना चाहते हैं, लेकिन हमें उस क्षेत्र की पूर्ण स्वायत्तता चाहिए, है ना। और अभी अभी एक खबर भी आई है कि जो चीन के आ, मतलब चीन के सरकार है वो दलाई लामा से संपर्क करने का प्रयास कर रही है। ये तो ठीक है, एक अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर बात हो गई कि भारत एक चीन की नस दबा के रखा हुआ है, है ना, जब चाहे वो छेड़ सकता है। लेकिन यहाँ पे एक चीज और आपको नोट करना है, सिक्किम, कर्नाटका और बोध गया मतलब बिहार का इन्होंने विजिट किया है। तो ये तीन जो क्षेत्र हैं, तीन जो स्थान हैं, वो बौद्ध धर्म के लिए किस प्रकार का महत्व रखते हैं, इसको आप जरूर नोट डाउन कर लीजिएगा, ठीक है। उसके बारे में बता ही दिया कि फुल ऑटोनॉमी चाहते हैं part of republic, People's Republic of China के लिए, ठीक है। और ऑफिशियली और अनऑफिशियली बाय चाइनीज गवर्नमेंट संपर्क करना चाहिए, तो ठीक है, ये सब चीज़ें होती रहती हैं, ये हमको कोई मतलब नहीं है। लेकिन यहाँ पे आपको तीन जो है ये पॉइंट्स आपको देखने की क्यों आ, मतलब क्यों गए थे और क्या महत्व है बौद्ध धर्म का, बौद्ध धर्म के कौन-कौन से स्थान हैं इन तीन क्षेत्रों में, कम से कम इसको नोट डाउन कर लीजिएगा, ठीक है। इसके बाद जो हमें देखना है वो है पेज नंबर फोर पे, ठीक है। तो पेज नंबर फोर पे चलते हैं। पेज नंबर फोर पे जो न्यूज़ है वो एक अलग तरीके की न्यूज़ है। More women Oduvars in Tamil Nadu. Oduvars उसे कहते हैं जो पूजा पाठ, आपने देखा होगा पुजारी होते हैं ना, मंदिरों में पुजारी होते हैं। तो एक अब लास्ट बच गई थी जिन्हें औदुवर कहा जाता है, वो लास्ट बच गई थी। अब पंद्रह नई नियुक्तियाँ हुई हैं औदुवर्स की तमिलनाडु के टेम्पलों में, तमिलनाडु के मंदिरों में, उनमें पाँच महिलाएँ हैं, इनको दिया गया है। The five women who were appointed as Oduvars in Chennai on Monday, ठीक है। तो ये आपको देखना है। औदुवर्स कौन है? तो पुजारी हैं जो भजन कीर्तन करते हैं वहां पे, जो स्तुति गाते हैं वहां पे, उनको औदुवर्स कहा जाता है। तो ये आपको देख लेना है, ठीक है। इसके बाद जो हमें पढ़ना है वो पेज नंबर सिक्स पे पढ़ना है। G twenty diplomacy and a shifting world order, है ना। जी ट्वेंटी की डिप्लोमेसी और जो शिफ्टिंग है वर्ल्ड ऑर्डर, जैसे ग्लोबल साउथ का जो बॉस बनना चाह रहा है या जो हेड बनना चाह रहा है वो भारत है। चीन और भारत में यहाँ पे भी झगड़ा चल रहा है। जी ट्वेंटी में बहुत सारी ऐसी चीज़ें हुई हैं जो एकदम से अप्रत्याशित थी, जिसको कई लोग मानने को तैयार नहीं थे, उन पे भारत ने बात कर ली। तो इसी पे एक पूरा का पूरा लेख है इसमें, आप एम के नारायण जब भी आए, आप पढ़ लीजिएगा, यदि मैं छोड़ भी देता हूँ तो भी आप पढ़ लीजिएगा। ये ऐसे लेखक हैं जिनके लेख हमें पढ़ने ही चाहिए, है ना? तो ये आप एक बार पढ़ लीजिएगा इसको। इसके बाद है children a key yet missed demographic in AI regulation. अभी एआई रेगुलेशन की बात, एआई के विनियमन की बात चल रही है, उसको कैसे रूल रेगुलेशन के अंदर लाया जाए, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को, कृत्रिम बुद्धिमत्ता को, इस पर बात चल रही है, है ना। इसी पे दो समिट होने वाले हैं आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में। Global summit on this October, additionally chair of the global partnership on artificial intelligence कौन है, तो India. India will also be hosting GPAI global summit in December, है ना। तो ये दो होने वाले हैं। और इस पे जो मामला है कि हम यहाँ पे दो लोगों को, दो उम्र ऐसे लोगों को छोड़ रहे हैं या उन पर हम बहुत ज़्यादा ध्यान नहीं दे रहे हैं, जबकि सबसे ज़्यादा उपयोग वही कर रहे हैं। इसी पे एक चीज़ ये बात की गई है। अब इसमें चैलेंजेस कौन कौन से आएंगे, इसमें कौन कौन से बाधाएं आएंगी, इस पे बारे बात की गई है, है ना। तो इसी पे पूरा का पूरा एक समरी या एक तरीके से पूरे पूरा डिस्कशन इसी पे किया गया है, तो आप इसको देख लेंगे। इसके बाद जो हमें अगली न्यूज़ पढ़नी है वो है over 60 percent of urban kids, जो शहरी बच्चे हैं 60 परसेंट से ऊपर, वो हर दिन तीन घंटे एंटरटेनमेंट ऐप्स पर गुजारते हैं, है ना। अब ये डाटा पॉइंट है एक तरीके से, लेकिन इसके प्रभाव क्या-क्या हैं सोशल मीडिया पर, जैसे इंस्टाग्राम, व्हाट्सएप, उस पर पैंतीस percent, video, O T T, YouTube, Prime Video सैंतीस परसेंट, ऑनलाइन गेमिंग तैंतीस percent, other activity online ten percent, can't say two percent, luckily they are not addicted to any of the above eight percent, है ना। रिस्पॉन्सेस इतने लोगों का सर्वे किया गया है, तो ये इसको आप एक बार जरा देखेंगे। Happier eight percent response, more social, impatient, aggressive हो गया है। ये एक बड़ा मामला बन रहा है। यदि हम इन दोनों को जोड़ दें तो ये बड़ा मामला बन रहा है। यदि यहाँ पे हाइपर एक्टिव हो जाता है, लेथर्जिक हो जाता है, none of the above, other impact, ये चीज़ें आपको देखना है। और इसी पे एक चार्ट दिया गया है। तो इस सोशल मीडिया के प्रभाव यदि आता है, कोई क्वेश्चन ऐसा आता है समाज में जब सोशल मीडिया के प्रभाव या जो वर्तमान जो एंटरटेनमेंट ऐप्स हैं उसके प्रभाव के बारे में कुछ लिखने का होता है, तो यहाँ का डाटा आपको काम करेगा। तो थोड़ा सा इसका डाटा लिख लीजिएगा।
इसके बाद पेज नंबर आठ पे है, कावेरी वाटर कंडम में ये दिया गया है कि सुप्रीम कोर्ट ने क्या निर्णय दिया और इसके क्या प्रभाव हुए कर्नाटका, तमिलनाडु के लोगों ने किस प्रकार से इसको लिया है, इसी पे एक बात की गई है, चर्चा की गई है, तो आप इसको देख लेंगे। इसके बाद है what are the finding of the parliament panel. Parliament panel का गठन किया गया था नेशनल एजुकेशन पॉलिसी पे और क्या उनको मिला है इसके बारे में चर्चा की गई है। ये जो मल्टीपल एग्जिट और मल्टीपल एंट्री का प्रोग्राम था उसको क्या लागू किया जाएगा या नहीं किया जाएगा, इस पर एक चर्चा की गई। तो आ, उसके बारे में एक चर्चा की गई, तो इसको आप पढ़ लेंगे। तो एनईपी के बारे में और थोड़ा सा इस पर जो पार्लियामेंट पैनल है उसके बारे में आपको जानकारी मिल जाएगी यहाँ से, है ना। इसके बाद पेज नंबर ट्वेल्व पे है, पेज नंबर ट्वेल्व पे है eight institute give an array of reasons for Joshimath sinking. Joshimath के डूबने का कारण, मतलब जो धंसने का कारण है, उसके लिए आठ इंस्टीट्यूट ने कुछ सुझाव दिया है और उसमें कई कारक हैं। एक पहला तो जो कारण है वो है सिस्मिक एक्टिविटीज, दूसरा कारण है construction loopholes, population pressure, poor drainage system and others as the likely reason to sinking of the Himalayan town. ठीक है, तो ये एक आपके पास चार कारण निकल गए हैं, है ना। अब किसने किसने किया है ये आप देख सकते हैं। यदि आपको याद नहीं है तो एक दो को याद रख लीजिए, जैसे Wadia institute of Himalayan geology, इसको याद रख सकते हैं, एनजीआरआई, मतलब इस तरीके से आईआईटी याद रख लीजिए, आईआईआरएस याद रख लीजिए, जीएसआई जियोलॉजिकल ऑफ इंडिया, तो मतलब कुछ जो रिपोर्ट्स हैं इनको याद रख लीजिए, ताकि क्या होगा कि यदि आप नोट लिखेंगे कहीं पे तो उसमें दो तीन इंस्टीट्यूट आप शामिल कर सकेंगे, जिससे आपके प्रश्न मतलब उत्तर को और सपोर्ट मिलेगा, है ना। तो ये आप कर सकते हैं। इसके बाद जो हमें लास्ट न्यूज़ पढ़नी है वो आ, इसके पहले मैं कहना चाहूँगा कि यदि आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, लाइक कमेंट शेयर जरूर करें और डेली इसे सुनें। अब यहाँ पे है newly minted NRF, National Research Foundation, has a chance, मतलब एक अवसर है, bridge India's science and society, विज्ञान और समाज के गैप को भरने के लिए एक पुल का काम करेगा। तो किस प्रकार से काम करेगा इसे आप पढ़ लेंगे। नेशनल रिसर्च फाउंडेशन, है ना। The National Research Foundation is a new research funding agency that the Union Cabinet recently approved. It has a budget of 50,000 crore, है ना, 50 over 5 years and was set up to help boost research and innovation in India by providing more funding. ठीक है, तो ये इम्पॉर्टेंट है और इसको आप एक बार पढ़ लेंगे तो थोड़ी चीज़ें आपको समझ में आएगी। एनआरएफ के बारे में ज़रूर लिख लेंगे, एनआरएफ सर्च कर लेंगे। ठीक है, आज के लिए इतना ही दोस्तों, फिर कल मिलते हैं क्या और क्यों पढ़ें के साथ। धन्यवाद।